Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं 28वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन के बारे में। संयुक्त अरब अमीरात में 28वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन का आयोजन दुबई एक्सपो सिटी में शुरू हो गया है। इस सम्मेलन में 200 देशों के प्रतिनिधि शामिल हो रहे हैं। 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक चलने वाले इस वार्ता में जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभावों, जीवाश्म ईंधन के इस्तेमाल, मीथेन एवं कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए वित्तीय सहायता और अमीर देशों से विकासशील देशों को दिए जाने वाले मुआवजे जैसे मुद्दों पर गहन बातचीत होने की संभावना है। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 1 दिसंबर को इस सम्मेलन में शामिल हो चुके हैं। दुनिया भर में घातक गर्मी, सूखा, जंगल की आग, तूफान और बाढ़ का असर आजीविका और जीवन पर पड़ रहा है। 2021-2022 में वैश्विक कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है। इसका लगभग 90% जीवाश्म ईंधन से आता है। COP28 के दौरान किंग चार्ल्स तृतीय, पॉप फ्रांसिस और लगभग 200 देशों के नेता इस मुद्दों को प्रमुखता से संबोधित करेंगे। इस सम्मेलन में जलवायु संकट का समाधान निकालने का प्रयास होगा। सम्मेलन में जलवायु संकट में कम योगदान देने के बावजूद जलवायु संकट का खामियाजा भुगतने वाले विकासशील और गरीब देशों को आर्थिक समर्थन के मुद्दे का समाधान निकालने का प्रयास किया जाएगा। जीवाश्म ईंधन जिसमें कोयला, तेल और गैस आदि आते हैं, इनको चरणबद्ध तरीके से बंद करने के लिए वैश्विक दबाव बढ़ रहा है। वैश्विक जलवायु परिवर्तन में सबसे बड़ा इसी का योगदान है। यह वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के लगभग 90% के लिए जिम्मेदार है। तर्क है कि उन्हें परिष्कृत तरीके से विकसित करने तक तेल और गैस निकालने की अनुमति दी जानी चाहिए। हालांकि विशेषज्ञ इससे सहमत नहीं हैं। अब हम बात करेंगे नवीकरणीय ऊर्जा हेतु भारत की आवश्यकताओं के बारे में। वैश्विक ऊर्जा थिंक टैंक एम्बेर द्वारा जारी एक रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की 14वीं राष्ट्रीय विद्युत योजना वर्ष 2030 तक अपनी नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को 3 गुना से अधिक करने की राह पर है, लेकिन इसे हासिल करने के लिए देश को कुल 293 अरब डॉलर की जरूरत है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने कहा है कि विश्व को जीवाश्म ईंधन की जरूरत कम करने और इस सदी के अंत तक वैश्विक तापमान वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने के लिए 2030 तक अपनी नवीकरणीय या अक्षय ऊर्जा क्षमता को 3 गुना और ऊर्जा दक्षता को दोगुना करने की आवश्यकता है। ऐसे में अक्षय ऊर्जा को बढ़ाने पर जोर दिया जाएगा। अमेरिका, यूरोपीय संघ और संयुक्त अरब अमीरात के नेतृत्व में 60 से अधिक देश अब अक्षय ऊर्जा को तीन गुना करने और ऊर्जा दक्षता को दोगुना करने की प्रतिबद्धता का समर्थन कर रहे हैं। जी ट्वेंटी देशों ने भारत की अध्यक्षता में 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को तीन गुना करने का समर्थन किया है। वहीं इस साल संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन की मेजबानी कर रहे यूएई ने COP28 में इस पर वैश्विक सहमति की वकालत की है। ऐसे में भारत के प्रधानमंत्री की तरफ से भी कुछ पहले की गई है। भारत ने पिछले कुछ वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक और भू राजनीतिक मामलों में अपने बढ़ते कद के हिसाब से वार्षिक जलवायु परिवर्तन या कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज सम्मेलन में सक्रियता बढ़ाई है। ग्रीन हाउस गैसों के तीसरे सबसे बड़े उत्सर्जक के रूप में भारत वार्षिक कॉप कार्यक्रमों में विकासशील देशों के लिए एक प्रभावशाली आवाज बनकर उभर रहा है। 2021 में ग्लासगो में COP 26 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पर्यावरण के प्रति जागरूक जीवन शैली अपनाने के लिए वैश्विक पहल lifestyle for the environment life को सामने रखा था। इसे दुनिया भर के देशों ने स्वीकार भी किया था। COP 28 जलवायु से संबंधित सबसे बड़ी वैश्विक सभा भी है। भारत ने 2008 में भारत में कॉप की मेजबानी की थी। उस समय कॉप का महत्व वैश्विक स्तर पर उतना नहीं था जितना आज है। सम्मेलन में केवल जलवायु वार्ताकार और पर्यावरण मंत्री ही शामिल हुए थे, लेकिन 2009 में कोपनहेगन में कॉप 15 हुआ और 2015 में पेरिस में COP 21 और 2021 में ग्लासगो में COP 26 में 100 से अधिक राष्ट्राध्यक्षों ने हिस्सा लेकर इसे विश्व के सबसे बड़े सम्मेलनों में से एक बना दिया। इस सम्मेलन में भारत की भूमिका की अगर बात करें तो उन्नीस सौ बानवे के रियो डी जेनेरियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन से भारत एक सुनिश्चित करने की कोशिश कर रहा है कि जलवायु परिवर्तन रोकने के लिए जरूरी कदम उठाने का बोझ विकासशील देशों पर अनुचित रूप से पड़े। अमीर और विकसित देशों को ये जिम्मेदारी उठानी चाहिए, सिर्फ इसलिए नहीं कि उन्होंने अधिकांश उत्सर्जन किया है, बल्कि इसलिए भी क्योंकि उनके पास काम करने के लिए अधिक संसाधन और क्षमता है। भारतीय वार्ताकारों ने उन्नीस सौ सत्तानवे में कोप थ्री में क्योटो प्रोटोकॉल में मुख्य भूमिका निभाई थी। 2021 की ग्लासगो बैठक में भारत ने अंतिम मसौदे को रोक दिया था। पिछले वर्ष शर्म अल शेख में बैठक में भारत ने कोयला ही नहीं बल्कि हर तरह के जीवाश्म ईंधन को चरणबद्ध तरीके से बंद करने पर जोर दिया था।
अब हम बात करेंगे भारत की प्रतिबद्धताओं के बारे में। भारत ने अब तक दो एनडीसी अर्थात राष्ट्रीय स्तर पर तय किया गया योगदान प्रस्तुत किए हैं। पहले एनडीसी में तीन लक्षित वादे थे। भारत 2030 तक अपनी उत्सर्जन तीव्रता को 2005 के स्तर से 33 से 35 प्रतिशत तक कम कर देगा। भारत सुनिश्चित करेगा कि 2030 में इसकी स्थापित बिजली क्षमता को कम से कम 40 प्रतिशत गैर जीवाश्म ईंधन स्रोत से हो। इसके अलावा वृक्षों और वनों के जरिए तीन अरब टन अतिरिक्त कार्बन अवशोषित करने की व्यवस्था करने की आवश्यकता है। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.